ॐ कदलीगर्भसम्भूतं कर्पूरप्रदीपितम् आरार्तिकिमहं करवे पश्य मे वरदो।
अलीगढ़ में मकर संक्रांति महापर्व के अवसर पर श्री राम जन्मभूमि आंदोलन में शहीद सनातन धर्म योद्धाओं की आत्मा की तृप्ति के लिए पितृ पूजन का आयोजन किया गया। इस दौरान प्रभु से राम मंदिर आंदोलन में बलिदानियों की मोक्ष प्राप्ति के लिए पूजा अर्चना की गई और इसका आयोजन बीते दिन औरंगाबाद स्थित मां बगलामुखी मंदिर में महामंडलेश्वर डॉक्टर अन्नपूर्ण भारती ने राम मंदिर आंदोलन में बलिदानियों का स्मरण कर तर्पण कार्यक्रम को संपन्न कराया।
इस समय भारतवर्ष जो है वो पूर्ण तरह भगवामय हो रहा है, राममय हो रहा है। तो ऐसे में जब भव्य श्री राम जी का मंदिर, राम श्री राम जी की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है, तो हम उन लोगों को बिल्कुल नहीं भूल सकते जिन लोगों ने अपनी प्राणों की आहुति दी और जिनके कारण से, जिनके बलिदान के कारण से हम आज इस दिन को देख पा रहे हैं और ये शुभ काम होने जा रहा है। तो हमारे सनातन की परंपरा अनुसार जो है ऐसी आत्माओं की तृप्ति जो है वो अत्यंत आवश्यक है। उनका आह्वान करना, उनको बुलाना, ताकि कार्य जो है बिना किसी संकट और समस्या के जो है पूर्ण हो सके और उनका आशीर्वाद मिले और उनको मोक्ष प्रदान हो, ऐसा जो है हमारा नैतिक कर्तव्य है।
देखिए, मकर संक्रांति के पावन अवसर पर राम जन्मभूमि आंदोलन में जो लोग बलिदान हुए हैं, जिन लोगों के बलिदान से हमें ये शुभ दिन देखने को मिल रहा है, ऐसी सभी दिव्य आत्माओं की तृप्ति के लिए आज तर्पण और पितृ पूजा का आयोजन महामंडलेश्वर डॉक्टर अन्नपूर्णा भारती जी महाराज के नेतृत्व में किया गया है। यही कार्यक्रम का आयोजन हुआ और प्रभु से कामना की है उन सब लोगों को मोक्ष प्रदान करें।
ऐसी ही अपडेट के लिए आप देखते रहिए AT News India. साथ ही हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।